नमस्कार, एनवी न्यूज देख रहे सारे दश्कों का मैं अश्पृत कोर्ष स्वागत करती हूँ आओ आपको कुर्बानी के एक ऐसी मिसाल से अगवत करवाते हैं जो दुनिया में शायदी कहीं मिले 21 दिसंबर, श्री गुरु गोविन सिंग जी ने परिवार सहित अननपूर सहीब का किला छोड़ा 22 दिसंबर, श्री गुरु सहीब अपने दोनों बड़े पुत्रों सहीद चमकौर के मैदान में पहुँचे और गुरु साहिब की माता और छोटे दोनों साहिब जादों को गंगु नामक ब्रामन जो कभी गुरु घरकार सोया था उन्हें अपने साथ अपने घर ले गया चमकार की जंग शुरू और दुश्मनों से जूचते हुए गुरु साहिब के बड़े साहिब जादे श्री अजीश सिंग उमर मह स्तारा वर्षय और छोटे साहिब जादे श्री जुजार सिंग उमर महज 14 वर्ष अपने 11 अन्य साथियों सहित महजब और मुलक की रक्षा के लिए वीरगति को प्राप पत हुए 23 दिसंबर श्री गुरु साहिब की माता श्री गुजर कौर जी और दोनों छोटे साहिब जादे गंगु ब्रामण के द्वारा गहने एव अन्य समान चोरी करने के उपरांत तीनों को मुखबरी कर मौरिंडा के चौधरी गनी खान और मनी खान के हातों गिरफतार करवा दिया गया 25 और 26 दिसंबर यानि की आज चोटे साहिब जादों को नवाज वजीर खांकी अदालत में पेश किया गया और उन्हें धरम परिवतन करने के लिए लालच दिया गया 27 दिसंबर साहिब जादा जोरावार सिंग उन महट आठ वर्ष और साहिब जादा फते सिंग उमर मह च्छे वर्ष को तमाम जुल्म और जबर उप्रांथ जिंदा दिवार में चिनान उप्रांथ जीब गला रेत कर शहीद किया गया और खबर सुनते ही माता गुजर कॉर्प ने अपने सांस त्याद दिये अब निन्दे आप करो कि 25 दिसंबर को क्रिस्मिस को तवज़ा मिलन की चाहिए या कुर्बानी की अनोखी और शायद दुनिया की लौती मिसाल को इस शहीदी सप्ता से सभी को अगवात कराते हैं तू इसे अधिक से अधिक शेयर करें ताकि लोगों को सिक धर्म की बुनियात का पता चल सके धन्यावाद